सब्सक्राइब करिए Mantu Online चैनल को mobile internet online technology video सबसे पहले पाने के लिए और दबाइए बेल आइकन को। स्वागत है आपका एक बार फिर से एक नए वीडियो के साथ। मेरा नाम है मंटू और आप देख रहे हैं Mantu Online चैनल। आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने mobile की स्क्रीन को रिकॉर्ड कैसे कर सकते हैं। अगर आप एक यूट्यूबर हैं तो आपको पता होगा कि मोबाइल स्क्रीन रिकॉर्डिंग की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है आपको अपनी वीडियो बनाने के लिए। मोबाइल रिकॉर्डिंग का कंप्लीट प्रोसेस मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ नीचे लाल बटन को दबा के सब्सक्राइब जरूर करिएगा। अगर आप पुराने सब्सक्राइबर हैं तो आपका सब्सक्राइब करने के लिए thank you. चलिए शुरू कर अपनी मोबाइल की स्क्रीन रिकॉर्ड करने के लिए आपको आना अपने प्ले स्टोर में और यहाँ से आपको एक ऐप डाउनलोड करनी पड़ेगी जिसका नाम है ए जेड स्क्रीन रिकॉर्डर। आप देख सकते हैं यहाँ पर प्ले स्टोर में आपको ऐप डाउनलोड करना है। यहाँ से मैंने देखिए पहले से डाउनलोड कर रखा है तो यहाँ से ओपन आ रहा है। तो मैं पहले इसको ओपन करके आप लोग को दिखा देता हूँ। इसकी सारी सेटिंग मैं आपको बता देता हूँ कि आपको डाउनलोड करने के बाद इसको कैसे यूज करना है। तो चलिए देखिए, सबसे पहले अगर आप इसको डाउनलोड करेंगे तो इस तरह का आइकन आएगा, यहाँ पर हमें क्लिक करते रहना है। उसके बाद यहाँ पर देखिए ये सारे जो इसके फीचर हैं ये हमें दिखेगा, इसको भी हमें रहने देना है। सबसे पहले जो है हम इसकी सेटिंग को कर लेते हैं, जो भी हमें सेटिंग चाहिए। तो सबसे पहले यहाँ थ्री डॉट पर आएंगे और यहाँ पर देख सकते हैं जो भी आपको यहाँ से लैंग्वेज अगर आपको सेलेक्ट करनी है तो यहाँ से आप लैंग्वेज इसको अपने हिसाब से चूज़ कर सकते हैं। फ़िलहाल मैं इसको इंग्लिश ही रहने देता हूँ और यहाँ से इसके सेटिंग पे आ जाता हूँ मैं। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं सबसे पहले आप वीडियो जो है उसका रेजुलेशन आपको चूज़ कर लेना है। तो आपको किस टाइप का वीडियो चाहिए, आपको फुल एच डी में चाहिए, एच डी में चाहिए। तो अभी जो ये है डिफ़ॉल्ट में सेलेक्ट है। देखिए पंद्रह बीस, पंद्रह बीस बाय सात सौ, पंद्रह बीस बाय सात सौ बीस यहाँ पर है। तो फ़िलहाल मैं इसको इसी पर रहने देता हूँ। आप अपने हिसाब से इसका रेजुलेशन चूज़ कर सकते हैं जो ऐसे चाहिए। सबसे ऊपर वाले में फुल एच डी है, उसके बाद एच डी है और उसके नीचे सारे नॉर्मल हैं। तो जिस हिसाब से आपको क्वालिटी चाहिए उस हिसाब से आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। फ़िलहाल मैं इसको इसी पर रहने देता हूँ। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर जो आप यहाँ पर देखिए बीट जो है, बीट रेट जो है, ये आप देखते हैं कि ये जो है आप पर सेकेंड के हिसाब से एमबी लगता है। मतलब जो आप वीडियो रिकॉर्ड करेंगे तो एक सेकेंड में कितना आपका एमबी लगेगा, तो वो इस हिसाब से यहाँ पर है। तो ये आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं कि आपको जो क्वालिटी चाहिए, किस क्वालिटी में चाहिए, उस हिसाब से आप कर सकते हैं। फ़िलहाल मैं इसको चार पर रहने देता हूँ। और यहाँ पर आप फ्रेम रेट देखेंगे तीसरी सेटिंग के बाद, यहाँ पर फ्रेम रेट पे आप चाहे तो ऑटो पे रहने देंगे, या अगर आपको मोबाइल के स्क्रीन रिकॉर्ड करना है तो ऑटो पे कर रहने देना, ये अपने आप ही सेलेक्ट कर लेगा। अगर आपको अपने हिसाब से आप चाहते हैं कि जितना हम सेलेक्ट करें उतना ही इस पर स्क्रीन रिकॉर्ड हो, तो आप वो भी कर सकते हैं। फ़िलहाल मैं इसको ऑटो पे रहने देता हूँ। उसके बाद तीसरी सेटिंग पे यहाँ पर आप देख सकते हैं।
कि यहाँ पर लैंड स्पेस और पॉइंटर है, यहाँ पर आप इसको भी आप आउट ऑफ रहने देना है, क्योंकि अगर आप मोबाइल को टेढ़ा करके अगर आप बनाते हैं, मतलब आप शेड्यूल करके बनाते हैं, तो उस हिसाब से यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर भी हम आउट ऑफ रहने देना है हमें, क्योंकि हमें सीधा ही बनाना है स्क्रीन रिकॉर्डिंग, उल्टा करके नहीं बनाना है। अगर आप करना चाहते हैं तो यहाँ से आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद हम चौथी सेटिंग पे यहाँ पर जाएंगे तो यहाँ पर देखिए टाइम स्पेस का है, यहाँ पर देख सकते हैं जो आप वीडियो रिकॉर्ड करेंगे आप वो उसकी टाइमिंग जो स्पीड चलता है किस हिसाब से आपको चाहिए, तो वो भी आप इसको कम ज़्यादा यहाँ पर कर सकते हैं। तो फ़िलहाल मैं इसको रहने देता हूँ, डिसेबल रहने देता हूँ। उसके बाद यहाँ से देखिए रिकॉर्डिंग ऑडियो, अगर आपको ऑडियो भी रिकॉर्ड करना है तो आप यहाँ से ऑडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। और यहाँ पर देखिए अगर फिक्स ग्रीन स्क्रीन है, आप ग्रीन स्क्रीन पे रिकॉर्ड अगर करते हैं तो कई एरिया जो ग्रीन स्क्रीन के बाहर चला जाता है, तो आप अगर इसको एनेबल कर देते हैं तो वो उतना ही एरिया को कवर करेगा जितना कि ग्रीन स्क्रीन आपके एरिया में आ रहा है। तो ये यहाँ से आप इनेबल कर सकते हैं, नहीं तो चाहे इसको आप बंद भी कर सकते हैं। फ़िलहाल मैं इसको बंद करके रखने वाला हूँ। उसके बाद यहाँ पर देखिए यूज मैजिक बटन है, अगर आप इस पर क्लिक करते हैं तो आप यहाँ पर देखते हैं single tap to right area screen अपने आप रुक जाएगा और स्टार्ट हो जाएगा। फ़िलहाल मैं इसको भी बंद करने देता बंद कर देता हूँ। उसके बाद जो यहाँ पर ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पर देख सकते हैं काउंट डाउन बिफोर स्टार्ट। अगर आप वीडियो रिकॉर्ड करने लग जाते हैं तो वहाँ पर देखते हैं दो तीन सेकेंड में आप कैसे चालू करना करना चाहते हैं तो वो आप कर सकते हैं। फ़िलहाल मैं इसको तीन सेकेंड पे ही रहने देता हूँ। उसके बाद यहाँ पर स्क्रीनशॉट, अगर आप वीडियो करते समय भी स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो वो भी आप ले सकते हैं। इसको भी मैं यहाँ पर एनेबल कर देता हूँ, तो आप वीडियो रिकॉर्ड करते वक्त स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। देखिए यहाँ पर जैसे मैंने इसको यहाँ पर क्लिक किया तो यहाँ पर कैमरे का आइकन आ गया। अगर हम इस पर क्लिक करेंगे तो ये जो स्क्रीन है इसका स्क्रीनशॉट ले लेगा ये। अगर आपको वीडियो रिकॉर्ड करते वक्त यहाँ पर ब्रश चाहिए, देखिए यहाँ पर ब्रश का आइकन आ गया। जैसे मैं इस पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर आप कुछ लिख सकते हैं। जब हम स्क्रीन रिकॉर्ड करते हैं तो कुछ लिखने का या फिर कुछ आइकन आता है, कुछ हम ब्रश की ज़रूरत पड़ती है तो हम वहाँ पर ये ब्रश को भी एनेबल कर सकते हैं। देखिए और यहाँ पर टैक्स एंड लोगो है, अगर इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं शो योर टैक्स। तो अगर यहाँ पर इसको एनेबल कर देंगे तो देखिए अभी यहाँ पर ये इसी कंपनी का आ रहा है ए जेड स्क्रीन रिकॉर्डिंग का, यहाँ पर टैक्स शो हो रहा है। अगर आप यहाँ पर टैक्स पर क्लिक करेंगे तो इसको काट कर आप अपना जो चैनल का नाम है वो भी लिख सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पर अपना चैनल का नाम लिख देता हूँ। देखिए यहाँ पर मैंने अपने चैनल का नाम लिख दिया है, यहाँ पर हम इसको ओके कर दिया। अब इसको अपने हिसाब से आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। तो जब आपकी स्क्रीन रिकॉर्ड होगी तो आपके स्क्रीन के ऊपर ये नाम भी आपके चैनल का आएगा। तो ये भी एक अच्छा ऑप्शन है। अगर इसके अलावा यहाँ पर साइज़ वगैरह है तो अगर आप अपने हिसाब से चाहे तो इसका साइज़ कम ज़्यादा कर सकते हैं। फ़िलहाल मैं इसको ऐसे ही रहने देता हूँ। और यहाँ पर कुछ इमेज आइकन है, अगर वो भी आप अगर लगाना चाहते हैं तो वो भी लगा सकते हैं अपने हिसाब से। तो फ़िलहाल मैं इसको नहीं लगाऊंगा, रहने देता हूँ।
ठीक है, उसके बाद ये सारी सेटिंग हमारी कंप्लीट हो गई है। अब यहाँ से हमें सिंपली बैक आ जाना है। तो मान लीजिए अगर हम स्क्रीन रिकॉर्ड करना है तो चलिए मैं यहाँ से बैक आ गया। अब हमें ये जो स्क्रीन देखिए यहाँ से आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं तो यहाँ पर जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो देखिए ये काउंटडाउन स्टार्ट होना स्टार्ट हो गया। यहाँ पर देखिए अब जो हमारी स्क्रीन जो है वो रिकॉर्ड होना स्टार्ट हो गई। देखिए मैं यहाँ पर कुछ करके आप लोग को दिखा देता हूँ। देखिए ये मैंने ऐप वगैरह को यहाँ से कर लिया। यहाँ पर देखिए जैसे मैं अपना गैलरी खोल लेता हूँ, ये सारा कुछ कर लेता हूँ। तो ये देखिए ये सारी जो है हमारी रिकॉर्डिंग हो गई है। तो यहाँ से हम सिंपली अगर जब हमारा रिकॉर्ड हो जाए, अगर यहाँ से आप ब्रश भी यूज़ करना चाहते हैं तो देखिए यहाँ से आप ब्रश भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर अगर इसकी स्क्रीन रिकॉर्डिंग वो चाहते हैं आप स्क्रीनशॉट, तो यहाँ से इस पर करके आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। देखिए और यहाँ पर मान लीजिए कि आपका जो है ये स्क्रीन रिकॉर्ड हो गया, तो आप इसको सेव कैसे करेंगे, तो सिंपली यहाँ पर आप राइट साइड पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए जो हमारा रिकॉर्डिंग है वो चालीस सेकेंड का हो गया है। तो यहाँ से हम सिंपली इस वाले बटन पर हमें क्लिक करना है, बीच वाले पे, तो जो हमारा रिकॉर्डिंग है वो हो गई है, कंप्लीट हो गई। अब यहाँ से हम इसको चाहे तो प्ले करके देख सकते हैं। देखिए ये जो है हम अपना रिकॉर्डिंग को प्ले करके यहाँ से देख रहे हैं। देखिए तो बहुत ही आसान है इसको यूज़ करना। अगर आप यूज़ करना चाहते हैं तो इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, बहुत ही अच्छी ऐप है आप स्क्रीन रिकॉर्ड के लिए। तो आप अगर एक नए यूट्यूबर हैं तो आप इस ऐप का इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने कंप्लीट वीडियो आपको बता दिया है इसमें। अगर आपको पसंद आए तो इस ऐप को लोड कर सकते हैं। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।